बॉलिवुड में ऐसी कई सारी आक्ट्रोसेज हैं जो खुबसूरती के लिए सरजरी का सहारा लेती हैं हाला कि किसी की सरजरी उन्हें और भी खुबसूरत बना देती है वहीं किसी के लिए ये भारी गलती बन जाती है बॉलिवुड में सर्जुरी करने वाले अक्ट्रोसिस के लिस्ट बहुत ही लंबी है आईए जानते हैं सर्जुरी से बिगडा किन किन अक्ट्रोसिस का चहरा कोईना मित्रा कोईना मित्रा जो बॉलिवुड में अपने डांस नंबर्स के लिए जानी जाती थी लेकिन एक गलती ने उनके फिल्म में सफर पर पूरा ठपा लगा दिया कोईना ने अपनी खुबसूरती निखारने के लिए नाक की प्लास्टिक सर्जरी करवाई जो ने बहुत ही महंगे पड़ गई पहले वो बहुत ही खुबसूरत लगती थी लेकिन आप सर्जरी ने उनके सारी खुबसूरती छीन ली अनुषका शर्मा फिल्म अभीनेत्री अनुषका शर्मा भी तब ख़वरों में आगे जब बॉंबे वेलवेट के दौरान उन्होंने आपर लिप की सर्जरी करवाली अनुषका को सर्जरी के बाद पहली बार करन जोहर के चैट शो में देखा गया था अनुषका का ये बिगड़ा हुआ लुक चरचा का विशेबन गया हाला कि अनुषका ने बाद में कहा था कि ये पर्मानेक नहीं बलगे कुछ दिनों के लिए था क्योंकि ये अनुराग करशिप के फिल्म में उनके किरदार की जरूरत थी वैला नुश्का का लुक तो हमें अभी भी सेम ही लगता है और आपको राखी सावन्थ हमेशा अपने विवादित बयानों से लोगों का ध्यान खीशने वाली ड्रामा क्वीन राखी सामत ने भी ब्रेस्ट इंप्लैंट और नाक की प्लासिक सर्जरी करवाई है कई बार वो इन खबरों को सचमानती हैं तो कई बार गलत जो भी हो वो हम आप पर छोटे हैं कि आप उनके इस बात को कितना सचमानते हैं पिछले साल आशा टाकिया ने भी अपने होटो की प्लासिक सर्जरी करवाई जिसकी एक फोटो उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट की जिसके बाद आशा टाकिया को सोशल मीडिया पर बहुत सारे क्रिटिसिजम का सामना करना पड़ा इस बारे में जो हमने उनसे बात की तो उन्होंने सिर्फ इसे एक फेक न्यूज बताया खेर आशा का बदला लुक तो कोई और ही कहानी कह रहा है क्यों? कट्रीना कैफ इसके अलावा इस लिस्ट में सबसे आगे हैं टागर जिन्दा है कि आक्ट्रस कट्रीना कैफ कट्रीना के पुराने लुक्स और अभी के लुक्स को कंपेर करें तो ना सिफ उन्होंने लिप सर्जरी करवाई है बल्कि उन्होंने अपने नाक की प्लास्टिक सर्जरी भी करवाई है हाला कि इन खबरों को कट्रीना ने कभी भी सच नहीं माना शिल्पा शेटी रिपोर्ट्स की माने तो एक्ट्रूस और मॉडल शिल्पा शट्टी ने भी अपने करियर को सवारने के लिए ब्रेस्ट और नाक की सर्जरी करवाई थी इसके पहले उनके लुक को अपसे कंपैर करें तो इसमें कोई भी समानतार नजर नहीं आती प्रियांका चोपडा और उन्होंने अपने लिप्स और नोस की सर्जरी करवाई है यहां तक की दूसरी एक्ट्रूस से अलग वो खुद भी इस बात को मानती है मिनीशा लामबा मिनीशा लामबा ने भी अपने लुक में बदलाव लाने के लिए नोस सर्जरी करवाई थी हालांके इस वज़़से वो अपने फिल्मों से जादा मीडिया में सर्जरी कराने की वज़़से खबरों में बनी थी अदिती राव हैद्री अदिती राव हैद्री पदमावत में अपने खूपसूरती के लिए हर जगा सराही गई थी लेकिन क्या आपको पता है कि उन्होंने भी नोस सर्जरी कर आई थी जी हाँ आदिती के पुराने और अपकी तस्वीरों को ध्यान से देखें तो उनकी नाम का बहुर भी पतली और सीधी हो गई है वेल अगर आपको लगता है कि उस लिस्ट में कोई और भी शामिल है तो नीचे कमेंट करके हमें उनका नाम बताईए अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए इस पर कमेंट कीजिए और हिंदी रश को सब्सक्राइब कीजिए